Hello students, welcome back to my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 23 करेंगे, जो कि class 6 की है और सब्जेक्ट है सोशल साइंस। ये वर्कशीट 18 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. Chapter 7, new question and ideas, monasteries and vihar. Both Jainas and Buddhist monk used to go for place to place throughout the year, teaching people. But during the rainy season, it was very difficult to travel, so they stay in one place. तो बेटा पिछली वर्कशीट में हमने देखा था कि जैनाज और बुद्धिस्ट क्या कर रहे थे, इस, अ, सच की तलाश में ज्ञान प्राप्त करने के लिए उन्होंने क्या किया था, उनको अपने घ-, जो होम थे उनको लेफ्ट करना पड़ा था। तो जब उन्होंने अपना होम लेफ्ट कर दिया था तो वो एक पूरे साल थ्रू आउट द ईयर वो क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे फॉर टीचिंग पीपल, लोगों को उपदेश देने के लिए, लोगों को ज्ञान देने के लिए। But during the rainy season it was very difficult to travel. लेकिन जब रेनी सीजन होता था तो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना बहुत मुश्किल हो जाता था। So they stay in one place, इसीलिए क्या करते थे वो एक जगह पर रुक जाते थे। Initially these place were use to be temporary shelter. शुरू शुरू में क्या था, जो ये प्लेस बनाए गए थे ये क्या थे, टेम्परेरी थे। Initially these place use to be temporary shelter. शुरू शुरू में ये शेल्टर जो थे वो क्या थे, टेम्परेरी थे। But more permanent shelter were built later. लेकिन धीरे धीरे बाद में क्या किया गया, इन जो टेम्परेरी शेल्टर है इनको परमानेंट शेल्टर में कन्वर्ट कर दिया गया या परमानेंट शेल्टर बना दिए गए। दस monasteries were built, these were known as vihar. In monastery को या जो परमानेंट शेल्टर थे इन्हें हम क्या कहते हैं, विहार कहा जाता है। The earliest vihar were made of wood. जो पहले के हमने कहा कि टर्म, जो टेम्परेरी थे, जो टेम्परेरी विहार थे वो किससे बनाए जाते थे, वो वुड से बनाए जाते थे। एंड देन ऑफ ब्रिक, और उसके बाद जब परमानेंट, अ, विहार बनने लगे तो वो किससे बनने लगे बेटा, वो ब्रिक से बनने लगे। जो टेम्परेरी शेल्टर कहेंगे हम, जिन्हें जो टेम्परेरी शेल्टर था वो वुड से, या सिर्फ सोचो कि कुछ ही टाइम के लिए बनाया, जब वहाँ पे वो लोग रुके हुए हैं तब वो बनाया, उसके बाद में उनको हटा दिया। लेकिन बाद में जब ये बहुत लंबे टाइम तक चला तो क्या किया गया, परमानेंट, अ, शेल्टर बना दिया गया, जिन्हें हमने क्या कहा, विहार कहा। और वो किससे बनाया गया, ब्रिक से बनाया गया। आगे देखिए क्या लिखा गया है, some were even in the cave of the dug out in hills specially in western India. अब आप इसका देखो, यहाँ पे देखिए वेस्टर्न इंडिया में क्या कहा गया था, वेस्टर्न इंडिया में कुछ हिल्स थी जहाँ पे क्या किया गया, केव्स बना दी गई। जो, न, हिल्स थी उनको खोद खोद के, डग आउट करके खोद कर क्या बना गई, केव बनाई गई, ताकि जो मोंक्स थे, जो नन्स थे वहाँ पे रह सकें। तो देखो कितना मतलब उस समय भी इसका कितना उनको प्रचलित किया गया था, कितना उनको माना गया था कि शुरू में तो उनके लिए टेम्प्रेरी शेल्टर बनाए गए, फिर उनके लिए परमानेंट शेल्टर बनाए गए, वुड से बनाए गए, ब्रिक से बनाए गए, और यहाँ तक कि जो हिल्स थी, जो पहाड़ थे उनको खोद खोद के भी क्या किया गया, केव्स बनाई गई। और इसका एग्जाम्पल कहाँ मिलता है, वेस्टर्न इंडिया में।
आगे देखिए क्या, अब देखो बनाना, ये अब देखो ये भी एक बहुत बड़ा टास्क था कि आपको उन लोगों के लिए शेल्टर बनाना, जो आम जनता थी, जो आम लोग थे उनके लिए शेल्टर बनाना, तो इसके लिए भी उनको मनी की ज़रूरत है, उनको स्पेस की ज़रूरत है, तो ये लोग इसके लिए भी उनको क्या थी, लोगों की हेल्प मिल रही थी। तो देखिए very often the land of in which the vihar was built was donate by the rich merchant and land owner और टू द किंग। देखो क्या कहा जा रहा है कि अब जो जगह चाहिए थी, जो स्पेस चाहिए था, जो लैंड चाहिए थी, वो भी क्या कर रहे थे, कुछ जैसे रिच मर्चेंट थे, लैंड ओनर थे और जो किंग थे वो डोनेट कर रहे थे इनको। देखो यहाँ पे एक अच्छा एग्जाम्पल दिया गया है, केरला कैब में एग्जाम्पल दिया गया है। देखो यहाँ पे महाराष्ट्र में है vihar where monks and nun live in the meditate. अब यहाँ पे क्या करते थे, मोंक एंड नन क्या करते थे, मेडिटेट करते थे और यहाँ पर रहते थे। अब तो चलो रहने का इंतजाम हो गया, अब उनके खाने पाने का इंतजाम, उन्हें खाना भी चाहिए होगा, तो इसके लिए जो वहाँ की आम जनता थी, आस पास के जो गाँव के लोग रहते थे, वो क्या करते थे, उन्हें फूड प्रोवाइड करवाते थे, उन्हें क्लोथ प्रोवाइड करवाते थे और साथ में जब वो उपदेश देते थे या जो शिक्षा वो देते थे उसे वो सीख कर जाते थे। तो देखो क्या लिखा गया, the local people came with the gift of food, clothing and medicine for the monk and nun. वो क्या लेके आते थे, मोंक और नन के लिए गिफ्ट जैसे कि फूड, क्लोथ और मेडिसिन लेके आते थे। In return they taught the people, और उसके बदले में क्या करते थे, मोंक एंड नन उनको टोट करते थे, उन्हें शिक्षा देते थे, उन्हें पढ़ाते थे, कि पढ़ाने का मतलब उन्हें ज्ञान दिया करते थे। तो आज की वर्कशीट बहुत आसान और ईजी है बेटा, तो इसको अच्छे से आप कर लीजिएगा। अब हम करते हैं इसके question answer. What were the vihar, vihar क्या है बेटा आप बताइए यहाँ पे। देखो बहुत इजी और बहुत अच्छा सा आंसर है कि जो टेम्परेरी शेल्टर था, तो हम यहाँ से लिखेंगे टेम्परेरी शेल्टर वर बिल्ट, उसके बाद लिख दीजिएगा फॉर द नन, आप लिख दीजिएगा for the monk and nun, for the monks and nun, यही करवा देते हैं, ठीक है। तो लिख दीजिएगा ये आंसर नंबर वन हो जाएगा, permanent shelter were built for the monk and nun, these were known as vihar. तो ये इसका फर्स्ट का आंसर हो जाएगा कि permanent shelter were built for the nun, monk and nun, these were called as vihar. तो ये हो जाएगा फर्स्ट का आंसर। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर टू बेटा, how were the vihar built, जो विहार थे वो कैसे बनाए गए थे बेटा, अभी हम इसको अच्छे से समझ भी चुके हैं। Answer number two, the earliest vihar were made of wood then, then of brick. इसके बाद क्या था, some were even in the cave of the were dug out in hills specially in western India. ये भी आप इसके अंदर ऐड करेंगे, आंसर नंबर टू यहाँ से लेकर यहाँ तक हो जाएगा। अब हम करते हैं question number three, who help in building the vihar, कौन उनकी हेल्प कर रहा था बेटा विहार, विहार बनाने के लिए, तो हम यहाँ से करेंगे answer number three, the land on which the vihar has was build was donate by the rich merchant और land owner and the king, and the local people came with the gift, food, clothing and medicine for the monk and nun, in return they taught the people. तो ये हो जाएगा आंसर नंबर थ्री का। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है, वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.